नमस्कार साथियों, यह Legal शब्दों से संबंधित डिक्टेशन है जो एक केस के रूप में है। डिक्टेशन ठीक पाँच सेकंड बाद स्टार्ट होगी। स्टार्ट। इस प्रकार अर्जीदार के द्वारा प्रस्तुत दस्तावेजी साक्ष्य के संबंध में जो तर्क प्रत्यर्थी द्वारा लिए गए हैं वह मानने योग्य नहीं है। इसके अतिरिक्त अर्जीदार की ओर से प्रस्तुत किए गए गवाह विजय खंडेलवाल पी डब्ल्यू एक ने अपनी मुख्य परीक्षा में अर्जी में वर्णित तथ्यों के संबंध में स्पष्ट कथन किए हैं, जबकि इस गवाह से की गई जिरह में मुख्य रूप से विवादित परिसर में कितने कमरे हैं व कमरों की साइज व परिसर के साइज आदि के बारे में प्रश्न पूछे गए हैं, जबकि इस गवाह ने इस संबंध में उत्तर दिया है कि वह अब उस परिसर में आता जाता नहीं है क्योंकि वह शांति कुंज में निवास करता है। इसके अतिरिक्त इस गवाह से दीपक एजेंसी के संबंध में जो प्रश्न पूछे गए हैं उनके मुख्य रूप से दीपक एजेंसी जो कि अर्जीदार के पुत्र उमाकांत के द्वारा चलाई जाती है के बाबत पूछे गए हैं विराम, जिनमें मुख्य रूप से दीपक एजेंसी पार्टनरशिप में है या प्रोपराइटरशिप में, दीपक एजेंसी कब से कार्य कर रही है विराम, दीपक एजेंसी ने सी एस टी या आर एस टी नंबर लिए हैं या नहीं आदि प्रश्न पूछे गए हैं। उक्त प्रश्नों के बाबत इस गवाह ने अनभिज्ञता जाहिर की है। वह इस गवाह ने कथन किया है कि इस बाबत उमाकांत ही बता सकता है विराम। इस गवाह द्वारा अपनी जिरह में स्वाभाविक उत्तर दिए गए हैं। चूँकि यह गवाह विवादित परिसर पर आता जाता वर्तमान में आता जाता नहीं है। विराम पैरा। ऐसी स्थिति में उसे इस संबंध में जानकारी नहीं होना अर्जीदार के मामले के लिए घातक नहीं माना जा सकता है। विराम। इस गवाह ने कथन किया है कि मैं यह नहीं बता सकता कि फर्म उन्नीस सौ बानवे से कार्य कर रही है। विवादित दुकान मेरी देखी हुई है, लेकिन मैं उसकी साइज नहीं बता सकता हूँ क्योंकि पिताजी ने खरीदी है। विराम। दुकान कब से किराए पर है मुझे नहीं पता। विराम। किरायानामा लिखा गया था या मौखिक आधार पर दी गई मुझे नहीं पता। विराम। दुकान का किराया कितना है यह उमाकांत को पता है। किराया जमा हो रहा है या नहीं। विराम। यह भी उमाकांत को पता है। चूँकि यह गवाह अपने पैतृक निवास पर नहीं रहकर शांति कुंज में निवास करता है, वह विवादित परिसर में अर्जीदार ताराचंद व उसका पुत्र उमाकांत निवास करता है। विराम। ऐसी स्थिति में इस गवाह द्वारा अपनी जिरह में जो अनभिज्ञता जाहिर की गई है वह स्वाभाविक है। इस गवाह से दीपक एजेंसी के आयकर रिटर्न व उसकी आमदनी बाबत भी प्रश्न पूछे गए हैं, जिस बाबत इस गवाह ने दीपक एजेंसी द्वारा प्रिया गोल्ड के बिस्कुट के थोक का व रिटेल का कार्य करने बाबत दिए हैं तथा यह भी कथन किया है कि वहाँ पर रिटेल के कस्टमर कम आते हैं, वहाँ मार्केट नहीं है। विराम पैरा।
इस प्रकार इस गवाह ने भी अपनी साक्ष्य में स्पष्ट कथन किए हैं कि उमाकांत द्वारा जिस स्थान से कारोबार किया जाता है वहां पर ग्राहक कम आते हैं तथा मार्केट नहीं होना कथित किया है। वह जिरह में दीपक एजेंसी के अन्य गोदामों के बारे में भी अनभिज्ञता जाहिर की है तथा कारोबार को घर से किए जाने के तथ्य भी अपनी जिरह में कथित किए हैं। विराम। प्रत्यर्थी द्वारा अपनी जिरह में दीपक बंसल के बाबत गुप्ता जनरल स्टोर का लाइसेंस प्रदर्श ए एक जिसका मालिक अनिल बंसल के होने प्रदर्श ए दो बंसल जनरल स्टोर के अवकाश की सूचना का पत्र लाइसेंस प्रदर्श ए तीन को एवं बिल प्रदर्श ए चार को प्रदर्शित करवाया गया है। विराम। उक्त दस्तावेजों को प्रदर्शित करवाया जाने के संबंध में दौराने साक्ष्य आपत्ति को सुरक्षित रखा गया था। विराम। उक्त दस्तावेजातों के सुसंगत प्रकृति के होने से दौराने साक्ष्य अर्जीदार द्वारा की गई आपत्ति को खारिज किया जाता है। विराम। हस्तगत अर्जी में पीडब्ल्यू एक विजय कुमार की साक्ष्य में प्रत्यर्थी द्वारा बंसल जनरल स्टोर को स्वयं की दुकान नहीं होने तथा उसे उसके मालिक अनिल गुप्ता के बाबत जो दस्तावेज प्रदर्शित करवाए गए हैं, किंतु हस्तगत अर्जी में विवादित दुकान की अर्जीदार के पुत्र को स्वयं के कारोबार हेतु युक्तियुक्त व सद्भाविक आवश्यकता के तथ्यों के बाबत तथ्यों को साबित करना है। विराम। बंसल जनरल स्टोर के बाबत अर्जीदार द्वारा अपनी अर्जी में तथ्य अंकित किए गए हैं। विराम। किंतु उक्त बंसल जनरल स्टोर बराबर वाली दुकान जो भी प्रत्यर्थी द्वारा किराए पर लिए जाने व उस पर गैर कानूनी तरीके से बिजली सप्लाई लिए जाने के तथ्यों का अभिवचन किया गया है। चूँकि अर्जीदार द्वारा उक्त अर्जी में एकमात्र आधार स्वयं के पुत्र के युक्तियुक्त व सद्भाविक आवश्यकता को लिया गया है। विराम। ऐसी स्थिति में बंसल जनरल स्टोर के संबंध में इस प्रकार के संबंध में प्रत्यर्थी की ओर से जिरह में जो प्रश्न पूछे गए हैं उनका उनसे कोई सहायता प्रत्यर्थी को प्राप्त नहीं होती है। विराम। गवाह पीडब्ल्यू एक विजय कुमार की संपूर्ण जिरह में यह तथ्य प्रकट नहीं हुआ है कि अर्जीदार का पुत्र उमाकांत द्वारा दिनेश दीपक एजेंसी का कारोबार स्वयं के रिहायशी मकान संख्या दो अलकापुरी में नहीं किया जा रहा है। विराम। साथियों, इस डिक्टेशन में अर्ध विराम का प्रयोग ज़्यादा हुआ है, तो आप डिक्टेशन टाइप करने के बाद मिलान जरूर करें। धन्यवाद साथियों।